कुछ ऐसी लगन इस लम्हे में है, ये लम्हा कहाँ था मेरा, अब है सामने।
फ्रेंड्स, हम आए हुए थे रांची और ये हरमू चौक के पास हम आए हुए हैं एक सिंगर से मिलने, उभरते हुए सितारे कहना चाहिए, और बॉलीवुड सिंगिंग में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं यहाँ पर और सिंगिंग कोचिंग भी दे रहे हैं। चलिए उनसे मिलते हैं। किशन महंती जी हैं, उनसे मिलते हैं, हम बात करते हैं उनसे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप मंडल, स्वागत है मेरे चैनल rm creations में। ये हैं किशन महंती जी, यहाँ पर इनका म्यूज़िक क्लास है, सिंगिंग क्लास लेते हैं यहाँ पर, काफ़ी बच्चे इनसे सिंगिंग सीखते हैं। चलिए देखते हैं इनका रूम कैसे ये सिंगिंग क्लास लेते हैं यहाँ पर। आइए अंदर की ओर।
हाँ, जैसा कि सर ने बताया, यहाँ पे मैं सिंगिंग डांस का क्लास होता है और मैं यहाँ पे गिटार टीचर और सिंगर टीचर के रूप में यहाँ पे मैं सिखाता हूँ।
आज मैं आया हुआ हूँ झारखंड के रांची शहर में और यहाँ मेरी मुलाकात हुई किशन जी से। ये काफ़ी अच्छा सिंगिंग करते हैं। आप जानना चाहूँगा आप कहाँ के रहने वाले हैं?
जी, मैं रहने वाला हूँ झारखंड से ही, गुमला ज़िला है हमारा और बसिया ग्राम है। और मैं यहाँ पे गिटार टीचर के रूप में, जो अभी हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, वहाँ पे मैं गिटार का क्लास करवाता हूँ और मैं सिंगिंग भी करता हूँ।
मतलब यहाँ ये सिंगिंग क्लास लेते हैं और यहाँ डांस क्लास भी है, तो ये सिंगिंग सिंगिंग क्लास यहाँ पर लेते हैं। लगभग कितने बच्चे हैं यहाँ पर?
लगभग यहाँ पे बारह तेरह स्टूडेंट हो जाएंगे।
बारह
हाँ
आपने सिंगिंग कब से स्टार्ट किया?
जी, मैं सिंगिंग का शौक़ बचपन से ही रखा हूँ और जो मेरे गुरु के रूप में है वो मेरे बड़े पापा से ही मैंने सिंगिंग सीखा है। और वो नागपुरी जगत के जो जॉलीवुड जिसको बोला जाता है, बहुत अच्छे सिंगर रह चुके हैं।
जानना चाहूँगा।
और मेरे पिता का नाम Shri Umesh Kumar Mohanty।
Okay, thank you. दोस्तों मेरे साथ हैं किशन महंती जी। आप, मैं जानना चाहूँगा आप किस तरह की सिंगिंग करते हैं?
जी, मैं इंडियन क्लासिकल करता हूँ और नागपुरी भी कर लेता हूँ।
आपके आइडल सिंगर कौन है जी जिसको देखकर आपने सिंगिंग स्टार्ट किया?
जी, मेरे आइडल सिंगर जो मेरे गुरु हैं वो सोनू निगम साहब।
एक गाना वो सुना दीजिए जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद हो सोनू निगम जी का।
अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है ज़िंदगी, जगी धड़कन नहीं जाना जिंदा हूँ मैं तो अभी। कुछ ऐसी लगन इस लम्हे में है, ये लम्हा कहाँ था मेरा, अब है सामने।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा गाया आपने, आपकी आवाज़ ज़बरदस्त है और लगभग सोनू निगम जी से मिलती जुलती है। हम आए हुए हैं रांची और यहाँ लोग पसंद करते हैं नागपुरी। नागपुरी सिंगिंग को, सिंगिंग यहाँ काफ़ी चर्चित है। तो मैं आपसे एक नागपुरी गाना सुनना चाहूँगा जो इस क्षेत्र का गाना है, छोटा नागपुर। तो यहाँ का एक गाना गाई गाकर सुना दीजिए।
ऊंचा नीचा पहाड़ पर्वत नदी नाला, हरे हमर छोटा नागपुर। काले छोड़ गेले संगी, काले भूल गेले संगी, आसाम भूटान, हरी हरी चाय के बगान।
मैं जानना चाहूँगा ये गाना किसका है?
जी, ये पवन राय जी का गाना है। बहुत ही नागपुरी जगत के बहुत ही अच्छे सिंगर हैं।
दोस्तों, पवन राय जी कहना चाहिए झारखंड के कुमार सानू बोला जाता है उनको। बहुत अच्छी सिंगिंग है उनकी और बहुत अच्छी आवाज़ है। तो उन्हीं का गाना ये था जो कि किशन जी ने गाया अभी, और इनकी भी आवाज़ ज़बरदस्त। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी पढ़ाई कहाँ तक हुई है या क्या पढ़ाई किया है आपने?
जी, मैंने जो मैट्रिक का एग्ज़ाम होता है, जो टेंथ बोर्ड, वो मेरे गांव में ही टेंथ का एग्ज़ाम मैं वहीं से दिया हूँ। विवेक हाँ, बसिया से, विवेकानंद शिशु विद्या मंदिर बसिया।
बसिया से।
और वहाँ से आने के बाद रांची में ही पढ़ाई ट्वेल्थ तक की मारवाड़ी कॉलेज रांची से, और ग्रेजुएशन भी मारवाड़ी कॉलेज रांची से ही मैंने किया है।
मारवाड़ी कॉलेज रांची से ही आपने ग्रेजुएशन भी किया है। चलिए, बहुत अच्छी बात है। आपका फ्यूचर में प्लान क्या है?
जी, फ्यूचर में प्लान है एक अच्छा सिंगर बनना और बॉलीवुड तक जाने का प्लान है।
दोस्तों, बॉलीवुड सिंगिंग बहुत अच्छी करते हैं, बॉलीवुड के गाने बहुत अच्छा गाते हैं। मैं एक गाना और ले लेता हूँ इनसे कि एक गाना जो इनका और पसंद, बहुत सारे गाने इनके पसंदीदा गाने हैं जो बहुत अच्छे तरीके से गाते हैं। तो और एक गाना आपको एक सुना दीजिए जो आपको बहुत अच्छा गा पाते हैं इस गाने में।
जी, अरिजीत सिंह जी का एक गाना है जो कलंक मूवी से है। हवाओं में बहेंगे, घटाओं में रहेंगे, तू बरखा मेरी मैं तेरा बादल पिया, जो तेरे ना हुए तो किसी के ना रहेंगे, दीवानी तू मेरी मैं तेरा बादल पिया। हजारों में किसी को तकदीर ऐसी मिली है एक रांझा और हीर जैसी, न जाने ये ज़माना क्यों चाहे रे मिटाना, कलंक नहीं इश्क है काजल पिया। Thank you.
बहुत अच्छा गाया आपने।
दोस्तों कितनी अच्छी गायकी करते हैं आप देख लीजिए, सुन लीजिए। अगर दोस्तों आप चैनल अभी तक वीडियो देख लिए हैं तो एक लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों। और ऐसे सिंगर को प्रमोट करना चाहिए। हमारे आसपास के ऐसे ऐसे बहुत सारे सिंगर्स होते हैं जिनको हम पहचान नहीं पाते। हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं इसी तरह के सिंगर्स को तलाश रहा हूं और कोशिश कर रहा हूं कि ऐसे सिंगर काफ़ी ऊंचा जाएँ, काफ़ी आगे तक जाएँ। बॉलीवुड सिंगिंग कितनी अच्छी करते हैं। मैं मैं सुना हूँ कि गज़ल भी बहुत अच्छा गाते हैं। आप किसके गज़ल पसंद करते हैं और गाते हैं आपको?
गज़ल्स में जगजीत सिंह जी का।
जगजीत सिंह जी का।
हम्म।
तो एक गज़ल सुना दीजिए जो आपको अच्छा लगता है।
चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है।
क्या बात है, बहुत अच्छी आवाज़ आपकी, गज़ल भी बहुत अच्छा गाया आपने। इसके लिए काफ़ी कठिन परिश्रम करना पड़ा होगा और अभी भी करना पड़ता होगा। तो आप इसके रियाज किस तरह करते हैं, कब करते हैं?
रियाज करने का समय सुबह में मैं जब उठता हूँ, उसके बाद जो अपने गुरु हैं उनको ये याद करके, मेरे बड़े पापा जो हैं उनसे बात करके एक बार फिर मैं रियाज करता हूँ। वो बताते भी हैं, मैं अगर बाहर रहता हूँ तो फ़ोन पे पूछता हूँ क्या करना है क्या नहीं करना है, वो बताते हैं जैसे मैं करता हूँ सुबह और एक बार शाम में।
मैं जानना चाहूँगा कि जो आप सिंगिंग करते हैं इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली, या आपको किसी ने बताया कि आपको सिंगिंग करना चाहिए? आपकी आवाज़ को सबसे पहले किसने पहचाना?
जी, मैं बचपन में स्कूल में गाया करता था, तो जो हमारे शिक्षक थे, हमारे प्रिंसिपल थे, वो बोले कि तुम्हें आगे तक जाना चाहिए, तुम्हें सिंगिंग करना चाहिए। घर से भी बहुत सारा सपोर्ट मिला, पापा का, मम्मी का, पूरे फैमिली का सपोर्ट मिला, नहीं तुम अच्छा गाते हो, तुमको आगे जाना चाहिए। तो मैं सोचा कि हाँ, मुझे प्रैक्टिस की ज़रूरत है और सीखने की ज़रूरत है। तो बड़े पापा सीखे हुए थे पहले से ही और अच्छा गा लेते थे वो भी, तो उन्होंने मुझे बताया कि ऐसा करो ऐसा करो तो अच्छा हो जाएगा और तुम्हारा सिंगिंग, और रियाज करो। तो करते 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 अभी मैं इस मुकाम तक आया हूँ कि अभी यहाँ पे गिटार का क्लास करवाता हूँ और सिंगिंग का।
गिटार भी बहुत अच्छा बजा लेते हैं आप, सुना है मैंने। लेकिन दोस्तों अभी हमारे पास गिटार उपलब्ध नहीं है, इसलिए मैं इनके इनका गिटार।
और गिटार जिनसे मैं सीखा वो I T I में जहाँ मैं रहता हूँ रांची में, I T I bus stand, मेरे गुरुजी हैं श्री रविंद्र प्रजापति नाम है उनका। बहुत ही अच्छे गिटारिस्ट और कीबोर्ड प्लेयर, रांची में बहुत विख्यात हैं वो।
चलिए, कभी मौका मिलेगा तो उनसे भी हम मिलाएंगे, अपने यूट्यूब चैनल पर उनको लेकर आएंगे और उनके गिटार की जो कला है उसको हम अपने चैनल पर दिखाएंगे। दोस्तों, ऐसे सिंगर्स को किसी एक बड़े प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पड़ती है और वो प्लेटफॉर्म अगर मिल जाए इन्हें तो काफ़ी ऊंचा जा सकते हैं, काफ़ी अच्छी सिंगिंग कर सकते हैं। जैसे हाल ही में अभी रानू मंडल, जो कि एक स्टेशन में सिंगिंग करके भीख मांगकर अपना गुजारा करती थी, उनको एक उनका एक वीडियो वायरल हुआ और कहाँ से वो कहाँ पहुँच गई। तो दोस्तों, किसी को आगे बढ़ने में कोई एक मौका ही ऐसा तलाशना होता है। तो मैं जानना चाहूँगा, आपको सबसे पहला मौका कौन सा मिला जहाँ से आपको लगा कि मैं और आगे तक जा सकता हूँ, ऐसा कौन सा प्लेटफॉर्म मिला आपको?
जी, मैंने जब सिंगिंग शुरू किया तो मेरे घर के बगल में ही दुर्गा पूजा होता है, वहाँ पे स्टेज बहुत ही अच्छी स्टेज वहाँ पे बनती है, वहाँ पे प्रो, प्रोग्राम आता है, तो सब लोग सपोर्ट करते हैं, बोलते हैं कि तुम भी जाओ गाओ। तो गाते गाते मैं वहाँ से शुरू किया गाने के लिए। और फिर the voice of झारखंड जो ऋतुराज मोहंती जी का जो शो आया था, और मैं उस पर फाइनलिस्ट तक पहुँचा। और एक बार इंडियन आइडल पे भी ट्राई कर चुका हूँ, उस पर सेकेंड राउंड पे कोलकाता राउंड पे बाहर हो गया मैं।
चलिए, इसी तरह कोशिश करते रहना चाहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती दोस्तों। तो ये बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर काफ़ी बच्चे इनसे शिक्षा भी ले रहे हैं, गाने की, गायन की शिक्षा भी ले रहे हैं। मैंने काफ़ी गाने सुने आपसे। मैं एक अंत में एक गाना सुनना चाहूँगा मोहम्मद रफ़ी जी का, चाहूँगा मैं तुझे सांझ सवेरे। ये गाना काफ़ी हिट गाना है, ये गाना गाकर सुना दीजिए।
चाहूँगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज़ मैं ना दूंगा, आवाज़ मैं ना दूंगा।
दोस्तों, कितनी अच्छी गायकी करते हैं आप, देख लीजिए, सुन लीजिए। अगर दोस्तों आप चैनल अभी तक वीडियो देख लिए हैं तो एक लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों। और ऐसे सिंगर को प्रमोट करना चाहिए। हमारे आसपास के ऐसे ऐसे बहुत सारे सिंगर्स होते हैं जिनको हम पहचान नहीं पाते। हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं इसी तरह के सिंगर्स को तलाश रहा हूं और कोशिश कर रहा हूं कि ऐसे सिंगर काफ़ी ऊंचा जाएँ, काफ़ी आगे तक जाएँ।